हेलो गाइस, कैसे आप सब? स्वागत है मेरे चैनल पर, मैं हूं Senpai Network. तो आज हम एक खास अपडेट के बारे में बात करने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले मैं एक सीरियस चीज के बारे में बात करना चाहता हूं। तो लास्ट टाइम मैंने एक वीडियो अपलोड किया था और वहां पर मैंने बात किया था कि क्यों रिकॉर्ड ऑफ रैग्नारोक नेटफ्लिक्स इंडिया में बैन हुआ है। तो मैंने बस रिकॉर्ड ऑफ रैग्नारोक का criticism और न्यूज के बारे में आप लोगों को बताया था। साफ साफ कहा जाए तो मैंने बस आप लोगों के साथ एक न्यूज शेयर किया था, वहां पर मेरा कोई भी अपना ओपिनियन नहीं था। लेकिन कुछ लोगों ने वीडियो में जैसा कमेंट्स किया, मैं देखकर हैरान हो गया कि आप लोग एक्चुअली मेरे वीडियो देखते हो तो मतलब मैंने बस एक न्यूज़ शेयर किया था, वहां पर मेरा कोई अपना ओपिनियन नहीं था। मैंने बस कहा था कि एक हिंदू एक्टिविस्ट का इसके बारे में क्या राय है और उसके साथ ही कुछ अलग अलग इंफॉर्मेशंस। मैं हमेशा ऐसे न्यूज़ videos में या तो मेरे comment में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं हमेशा सोर्स आर्टिकल का लिंक दे देता हूँ, लेकिन आप लोग आर्टिकल क्या पढ़ोगे, आप लोग तो मेरा वीडियो ही नहीं देखते। जिन लोगों ने मेरा वीडियो पूरा देखा है उनको इस बारे में समझ आया है, लेकिन जो लोग मेरे वीडियो नहीं देखते हैं लेकिन सीधा आके एक उल्टा सीधा comment ठोक देते हैं, मैं उनको कह देना चाहता हूँ कि मैं ये सब बहुत दिनों से देख रहा हूँ। अगर ऐसा आगे जाके हुआ तो फिर आप लोगों को बैन करने के सिवाय मेरे पास और कोई उपाय नहीं है। क्योंकि देखो गाइज, मैं बहुत दिनों से कह रहा हूँ कि अगर comment देना है तो वीडियो को पूरा देखो, उसके बाद अपना ओपिनियन दो। मैंने उस वीडियो में रिकॉर्ड ऑफ रैग्नारोक के बारे में जो भी कहा था वो बस उस एनिमे का criticism ही था, लेकिन अगर आप लोग पूरा वीडियो को ना देख के ये सब कहेंगे तो फिर कैसे होगा बताइए। इसलिए मैं यही आशा करूंगा कि आप लोग मेरे साथ कोऑपरेट करें। तो चलिए, बहुत ज्यादा बकवास हो गया, मुझे नहीं पता ये भी आप लोगों ने सुना होगा या नहीं, लेकिन फिर भी चलिए चले आते हैं आज के टॉपिक में। तो आप लोगों को तो पता ही है कि Demon Slayer movie Infinity Train India में रिलीज हो रहा है, और अगर आपको बाय चांस इसके रिलीज के बारे में नहीं पता तो मैंने एक वीडियो कुछ ही दिन पहले बनाया है, वो ऊपर कार्ड में है, आप जाकर चेक कर सकते हैं। तो आप लोगों को पता ही होगा कि हम जो इंडियन एनिमे फैंस हैं, हम कितने दिनों से डीमन स्लेयर के इंडियन रिलीज के बारे में इंतजार कर रहे थे। हाँ, थोड़ा लेट है, मैं समझ सकता हूँ, लेकिन come on guys, India release है। और साथ ही साथ उस डीमन स्लेयर के वीडियो में मैंने ये भी कहा था कि और भी कई सारे एनिमे फिल्म्स इंडिया में रिलीज हो सकता है, लेकिन उनका इंडियन थिएटर्स में रिलीज डिपेंड करता है डीमन स्लेयर का इंडियन थिएटर्स में सक्सेस के ऊपर। तो मैंने जिन सारे एनिमेस के इंडियन रिलीज के बारे में प्रेडिक्शन लगाया था शायद वो ना आए, लेकिन एक है, मतलब एक पूरा फिल्म सीरीज है जो कि इंडिया में रिलीज होने वाला है। मतलब ये कोई थिएटर के रिलीज नहीं है, लेकिन डिजिटली रिलीज हो रहा है अमेजॉन प्राइम वीडियोस में। और ये मूवी सीरीज है EVANGELION रिबूट का मूवी सीरीज। और हाँ, वो लोग एक साथ चार मूवीज ही रिलीज कर रहे हैं और उनके अंदर एकदम recent movie Thrice Upon a Time भी है। और ये चार मूवी एक साथ ग्लोबल रिलीज होने वाला है थर्टींथ अगस्त को। लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा ट्विस्ट है, ये मूवी अमेजॉन प्राइम वीडियोस पर ग्लोबल रिलीज हो रहा है 240 देशों में और देखिए गाइस, पूरी दुनिया में 240 के आसपास कंट्रीज है, तो फिर इंडिया में डेफिनेटली रिलीज होने वाला है। और उन्होंने कह भी दिया है कि जापान में रिलीज नहीं होने वाला, जिसका मतलब इंडिया में रिलीज होने का चांस और भी ज्यादा बढ़ गया है ना। वेल एनीवे इंडिया में जरूर रिलीज होगा, इस बारे में सोचने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन अभी भी एक और बड़ा इंफॉर्मेशन हमारे हाथों में है, ये मूवी 28 सबटाइटल्स में अवेलेबल होने जा रहा है, तो फिर शायद हिंदी सबटाइटल रह सकता है। और सबसे बड़ी बात, ये मूवी 10 भाषाओं में डब होने जा रहा है। उनके अंदर 5 लैंग्वेजेस कौन-कौन से होने वाले हैं ये कंफर्म हो चुका है, लेकिन बाकी 5 लैंग्वेजेस के अंदर हिंदी भी रह सकता है, पर ये पूरी तरह से डिपेंड करता है अमेज़न प्राइम इंडिया के ऊपर। क्योंकि देखिए गाइस, इन मूवीज का डबिंग का काम अभी भी चल रहा है, और अगर अमेज़न प्राइम इंडिया वाले कोऑपरेट करे तो फिर शायद हमें एक हिंदी रिलीज भी देखने को मिल सकता है, और अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर हिंदी देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि एक्सपेक्टेशन के बाद ही हमें डीमन स्लेयर का मूवी इंडिया में देखने को मिला है, और शायद इसी तरह से EVANGELION का मूवीज भी हमें हिंदी में भी देखने को मिल जाए। तो फिर गाइस, अगर आपने वीडियो पूरा देखा है तो फिर ये बताइए आपको क्या लगता है ये मूवी हिंदी में रिलीज होगा या नहीं, और साथ ही साथ EVANGELION मूवीज के इंडिया रिलीज के बारे में भी अपना ओपिनियन हमें नीचे बता दीजिए। तो ऐसे तरह तरह की videos के लिए हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। तो आज की वीडियो से इतना ही, मिलते हैं आगे एक और नई वीडियो के साथ।